आक्षिन बटालियन की स्थापना आतंकबाद और दूसरे जगने अपराधू पर लगाम कसने के मकसद से की गई थी लेकिन समय के साथ इसका चाल चलन बदलता गया ये इतना बदला कि आर एबी को डेथ स्कॉड यानी मौत के दस्ते के तौर पर जाना जाने लगा असलाम एकुम जी वल्कुम एक टुए चैनल होब आप सब बिल्कुर एक डाक होंगे मैंदाम समयने आप देखें समय हैं वी एक्षिन्स तो जी आज हम बात करेंगे मंगलादेश की अलीट फोर्स रैप के बारे में यहां पर रैप को जिस काम के लिए पॉइंट किया गया थ था वो था स्पेचली देश्चतगर्दी को खत्म करने का काम पीस को मेंटेन करने का का वैल यहां पर जब यह काम हो रहा था तो साथ ही कुछ ऐसी चीजें हुए हैं कि रैप का गया कि रैप की जो एक्टिविडीज हैं वो बिल्कुल ठीक है हुमन राइट्स के गेंस्त है एक इनसानी हकूप के जो खलाफ फर्जियां है इस रैप की जानेब से हो रही है और अब इसी वज़ा से जो परबंदिया है रेस्टिक्शन्स है इस रैप फोर्स पे लग चुक्या है और यह मजीद अपनी एक्टिविटीज और जो भी ऑपरेशन्स हैं इनके उसको जारी नहीं रख सकते हैं कांटिन्यू नहीं कर सकते हैं वैल यहां पर अभी जो है अलजजीरा पर रिपोर्ट लगी है साथ ही इंडिन मीडिया की जानेब से इस पर बात की गई किस तरहां डैथ स्कॉर्ड में बदल गई है कौन सा काम था जो पहले इनको सौंपा गया था और कि की रैप की जानेब से जिनको डेल किया गया और उसकी वज़जा से देखा के लोग जो है बहुत जादा खौफ का शिकार थे रैप की वज़ज़ से वैल यहां पर कहा जा रहा है कि स्कॉर्टी जो कोई भी ऐसी अजेंसी होती है गृप होता है उसकी वज़जा से जो है अगर ऐसा हुआ तो ऐसा हो सकता है, like grab की वज़ासे, insecurity जो है increase होगे, यह में नहीं कहरे ही, यह कहा रहा ही, इंडियन मीडिया की रपोर्ट मैं आप लोगों से शेयर करूंगी, उन्होंने कुछ incidence का जिकर किया, आया वो incidence सही है, कपकी है, क्या है, कैसे है, अगर आपको ज्या पूलिस cohort मिनके शब्सक्राइब करें सि hell like करें इस सार्थ पूलिस ही यह शबस अपके मन में क्या ह्याला आता है आपके मन में जो भी आया हो है मैं कॉमेंट करके जरूर बताएं, हैर पुलिस का शाब्देकर्थ होता है आरक्षक, यानि आम जनता की सुरक्षा करने वाला, अपराद को रोकने वाला, हिंदी फिल्मों में पुलिस के संधर में एक राइमिंग खूब चलती है, रक्षक और भक्षक, यानि पुलिस का करतव्य रक्षा करना ह लेकिन किनी वजहों से उसका जो चरित्र है वो भक्षक में बदल जाता है, बांगलादेश की एक एक एलीट पोर्स पर ये राइमिंग बिल्कुल फिट बैठती है, 2004 में बांगलादेश में रापिड आक्शन बटालियन की स्थापना आतंकबाद और दूसरे जगन्य अप राधो पर लगाम कसने के मकसद से की गई थी, लेकिन समय के साथ इसका चाल चलन बदलता गया, ये इतना बदला कि आर एबी को डेथ स्कौर्ड यानी मौत के दस्ते के तौर पर जाना जाने लगा, इसके उपर मानव अधिकार उलंगन, गैर कानूनी हत्या, घूस, खोरी स कई संगीना रोप लगे, अमेरिका ने 2021 में इसी के आधार पर आर एबी और उसके साथ सीनर अधिकारियों पर प्रतिबंद लगा दिया था, अमेरिका अपने आपको बुनियादी अधिकारों का संरक्षक बताता है, इसी तरह का दावा यॉरोप के उसके कई सहयोगी देश भी करते हैं, हालकि कई बार उनके दावों में भारी अंतर दिखाई देता है, इस अंतर की पुष्टी अल जजीरा की रिपोर्ट्स में हुई है, 7 और 8 दिसंबर को अल जजीरा ने आर एबी से जुडी दो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट्स पब्लिश की है, इसमें द पुरी कहानी क्या है, आर एबी पर किस तरह के आरोप लगते रहे हैं और अल जजीरा की रिपोर्ट में क्या राज बहार आए हैं नमस्कार मेरा नाम दव्यांशी है और आप देखना शुरू कर चुके हैं ललन टॉप का अंतराश्ट्र प्रसंगों से जुड़ा रोजाना का कारिक्रम दुनियादारी आज हम बांगलादेश के आर एबी की कहानी आपको सुनाएंगे पहले तीन घटनाएं जान लीजे नमबर एक 16 नवंबर 2009 को फोन पर मिली टिप के आधार पर आरेबी की एक टीम मदारीपुर की तरफ रवाना हुई उन्हें खबर मिली थी कि प्रतिबंदित संग्ठन पूरबाब आंगलार कम्यनिस्ट पार्टी के कुछ सदस्य मीटिंग करने आ रहे हैं आरेबी ने मौके पर पहुँच कर उने गेनने की कोशिश की वे उन्हें अरेस्ट करने के इरादे से आये थे लेकिन वे कुछ सोच पाते उससे पहले ही उनके उपर गोली बारी होने लगी आरेबी ने जवाब दिया इस मुटभेड में दो लोगों की मौत हो गई लुत्वर रह्मान खलासी और खैरुलहक खलासी तोनों भाई थे उनके पास से तीन रिवॉल्वर, एक राइफल और कुछ गोलियां भी बरामद हुई मुटभेड के बाद आरेबी के अधिकारियों ने कहा कि उन्हें मीटिंग की जानकारी पौन पर मिली थी हम उन्हें अरेस्ट करने आये थे लेकिन उन्होंने हमारे उपर गोलियां चलानी शुरू कर दी हमें अपने बचाव में फाइरिंग करनी पड़ी, इसमें दो लोग मारे गए उसके बाकी साथी फरार होने में सफल रहे ये आरेबी का वर्जिन था लेकिन उनके दावी में कई पेच भी थे जिन्दो भाईयों को मुटभेड में मारने का दावा किया जा रहा था उन्हें आरेबी ने तीन दिन पहले यानी 13 नवंबर 2009 को उनके घर से गिरफतार किया था 14 नवंबर को उनके घरवालों ने एक प्रेस कॉंफरेंस की उन्हें ये डर था कि आरेबी हिरासत में उनकी हक्तिया कर सकती है प्रेस कॉंफरेंस में उन्होंने इस डर का इजहार भी किया उन्होंने सरकार से उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करने की अपील की इसके दो दिन बाद ही मुटभेड की खबर सामने आई आरेबी के पास कोई पुखता वजह नहीं थी 17 नवंबर को हाई कोट ने जवाब मांगा कहा कि 48 गंटे के अंदर दोनों भाईयों की मौत को एक्स्प्लेन कीजिए तब आरेबी की तरफ से लौ ओफिसर अदालत में पेश हुए उन्होंने अदालत की सामने कहा कि ऐसी कोई मुटभेड हुई ही नहीं ये भी कहा कि उनका कोई अधिकारी इस तरहां की घटना में शामिल नहीं था इमामला एक बेंच से दूसरी बेंच के बीच टलता रहा दोशियों पर कभी कोई कारवाई नहीं हो पाई घटना नंबर दो के बारे में अब हम बात करते हैं तीन माच 2011 की ये बात है बांगलादेश की राजथानी डाका में रसल एहमद भुट्टो दुकान के गल्ले पर बैठे हुए थे वो दुकान उनके दोस्त की थी दोस्त किसी काम से दूसरी जगा गया हुआ था उसने लोटने तक दुकान का खयाल रखने की हिदायत दी थी जब वो लोटा तो दुकान खाली थी भुट्टो अपनी जगा पर नहीं थे दोस्त इसे नाराज हुआ उसको भारी कोफ्त हुई कुछ गंटे बाद भुट्टो के घर से एक आदमी उसकी दुकान पर आया उसने पूछा क्या आपने भुट्टो को कहीं देखा है वो आपके हां आने की बात बोलकर निकले थे ये सुनकर उस दोस्त को जटका लगा उसने आसपास में परताल की फिर ये पता चला कि सादे लिबास में कुछ लोग उसकी दुकान पर आये थे वे भुट्टो को अपने साथ ले गए इस समय तक ये अंदाजा लग चुका था कि उनको आरेबी ने उठा लिया है उनके घरवालों ने हर दर्वाजा खट-खटाया भुट्टो के एक रिष्टेदार बांगलदेश के आर्मी में काम करते थे उन्होंने आरेबी में अपने दोस्तों से संपर्क किया उनसे वादा लिया कि भुट्टो की हिरासत में हत्या नहीं की जाएगी इसके हफते भर बाद भुट्टो के घर के पास एक वैन आकर रुकी उसमें नकाब पहने एक शक्स को नीचे उतारा गया उसे पार्क में ले जाया गया थोड़ी देर बाद धाएं की आवाज आई आरेबी ने पत्रकारों को फोन करके बुलाया कहा कि एक अपरादी भागने की कोशिश कर रहा था मुटभेड में उसको मार गिराया गया जब पत्रकार वहाँ पहुँचे और उन्होंने पूछताज की तो पता चला वो लाश रसल एहमद भुटो की थी भुटो के घरवालों ने आरोप लगाए कि आरेबी नेकता है पैटन के तहट भुटो की हत्या की थी उन्होंने मुटभेड के दावे को खारच कर दिया इस मामले में ना तो किसी पर कोई आरोप तैह हुआ ना ही किसी को कोई सजा ही हुई अब आते हैं तीसरी घटना पर 30 अप्रेल 2014 को बांगलादेश के नारायन गंज में शीता लोका नदी के मुहाने पर हजारों लोग जमा थे वहां दर का माहौल पसरा हुआ था दरसल उस डोज नदी से लाशे निकल रही थी पहले एक लाश दिखाई दी फिर दूस्टी फिर तीस्टी संख्या बढ़ती गई और भील के सामने ही साथ लाशे पानी की सथा पर उभराई सबके हाथ पीछे की तरफ रसी से बंधे हुए थे कई लाशे इतनी सर चुकीं थी कि उन्हें पहचानना तक मुश्किल था मुहाने पर जमा कुछ लोगों ने कपड़ों और शरीर की बनावट के आधार पर दावा किया कि एक लाश सिटी काउंसलर नसरूल असलाम की है जल्दी बाकियों की पहचान भी पूरी हो गई चार लोग नसरूल के सही होगी थे बाकी की दो लाशे चंदर कुमार सरकार नाम के एक वकील और उसके ड्राइवर की थी लाशे मिलने के बाद भारी बवाल शुरू हुआ नारायन गंज में लोगों ने हाईवे जाम कर दिया बवाल बढ़ने के बाद कई स्थाने अधिकारियों की बरखास्तगी भी हुई नसरूल असलाम और बाकी पेड़तों के घरवालों ने इस हत्याकान का आरोप आरेवी पर लगाया उनका कहना था कि नसरूल के विरोधियों ने आरेवी के अधिकारियों को पैसे खिलाकर उनकी हत्या करवाई ये मामला अदालत में पहुँचा एतिस लोगों पर आरोप तैक किये गए इसमें आरेवी के कई सीनियर अधिकारियों स्थाने नेता शामिल थे जन्वरी 2017 में नारायन गंज की जिलादालत ने 26 दोशियों को मौत की सजा जबकि नौ को जेल की सजा सुनाई अदालत ने पाया कि इस हत्याकारियों ने लगबग 6 करोड टका लिये थे नसरूल अस्लाम और उनके 4 सहयोग्यों को उनके घर से किटनाप किया गया था वकील चंदन सरकार उसी समय उस रास्ते से गुजर रहे थे उन्होंने चिला कर लोगों को बुलाने की कोशिश की लेकिन कोई नहीं आया आरे भी कोई सबूत या गभा नहीं छोलना चाहती थी उसने सरकार के साथ साथ उनके ट्राइवर को भी उठा लिया बाद में सातों की हत्या कर दी गई और लाशों को नदी में डंप करने की कोशिश की गई अदालत ने अपने पैसले में लिखा कि इस हत्याकान ने देश को सदमे में डाल दिया है नारायन गंज जिला अदालत दौारा दी गई सजा के खिलाब ढाका हाई कोट में अपील की गई अगस 2017 में हाई कोट में 15 लोगों की मौत की सजा बरकरा रखी बाकी 11 की मौत की सजा को आज जीवन कारावास में बदल दिया गया था इस पैसले के बाद अमेरिका ने बांगलादेश सरकार से आरेबी को भंग करने की मांग की थी बांगलादेश ने इससे इंकार कर दिया उसने कहा कि आरेबी में कुछ बुरे लोग हैं हम उनको हटाने की ओजना पर काम कर रहे हैं बांगलादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने इहां तक कहा कि लोग तो अमेरिका और ब्रिटेन में भी गायव होते हैं, हमारा रेकॉर्ड उनसे बहतर है लेकिन क्या आरेवी में गिंती के ही बुरे लोग हैं? आंकले इस दावे को कलट ठेराते हैं बांगलादेश में गुमशुदा किये गए लोगों और गयर नयाये खत्या के पीड़तों के सगे संबंधियों की मदद के लिए एक संगठन बना है और दिकार मंच इनके एक रिपोर्ट के अनुसार 2004 से 2020 के बीच आरेवी एक 1000 से अधिक खत्याओं में शामिल रही है आरेवी को सरकार का पूरा संडरक्षन मिला हुआ है वो अपरात के खिलाब जंगलर्ले के नाम पर कुछ भी करने के लिए आजाद है इसका सबसे बड़ा सबूत इस बात से मिलता है कि आरेवी खालिदा, जिया और शेक हसीना दोनों की सरकारों में फलती फूलती रही है अब आपको आरेवी का इत्यास पताते हैं आरेवी की स्थापना 2004 में हुई थी, उस समय बांगलादेश में बांगलादेश नाशनलिस्ट पार्टी BNP की सरकार थी BNP देशपन में बढ़ रहे अपरात को खत्म करने का दावा करती थी, पुलिस उसमें सफ़ल नहीं हो पा रही थी इसने एक नई पेरा मिलिटरी फोर्स का गठन किया गया, इसमें मिलिटरी के सासाथ पुलिस के लोगों को भी शामिल किया गया, आरेवी को असीमित शक्तियां दी गई, आरेवी ने शुरुआती देखिए, रैब टैलिंग के अवाले से, पूरी के पूरी काफी एक ठीक है रैब को यूज किया जाता है, गौर्मेंट की जानिब से, अबी बी नपी की हकूमत है और इसका इस्तमाल रैब का इस्तमाल जो है, वो अवामी लीग के खिलाफ जो है, इसे पहले खाल्दा जिया के दोर में, खाल्दा जिया की गौर्मेंट में इसका इस्तमाल किया जाता था BNP کے खिलाए, opposition parties क्वलाफ जो यहां पे इसको aztमाल किया जाता है और वह itself इंडिपेंडनट नहीं है, तो यह जो तो इंडिपेंडनट होती ęुनको अच्छी और सही का पता होता, तो नहीं करती नहीं करती, क्योंकि बहुत सी जगों पर अमेरिका जो है अपने मफाद की वज़ा से भी रिस्ट्रिक्शन्स लगाता है विल यहां पर इन्होंने जो स्टोरी सुनाई है जो स्टोरी स्टोरी बताई है रैप के हवाले से किस तरह नो डैट स्कॉर्ड में बदल गी उसके बाद अलगे पर बनिया लगी इन्सान यह कोद की खिलाप फर्जी करने की वज़ा से तो इसके बारे में आप जो भी कहना चाहते हैं आप बस जो भी इंफॉर्मीशन है लाज्वी शेयर करें आप लोगं को क्या करना है भी अख्र विडियो को आप लोगने लाज़ी लाग करना है लाई कर सामने उसे चल्दी से उसे क्लिक कर दे